Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves. तो चलिए आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं जो इकोनॉमिक्स हमारी चल रही है, यानी कि भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत हमारा टॉपिक चल रहा है। और इसके अंतर्गत हम जो है MPPSC का मेंस के अंतर्गत पेपर टू के जो पार्ट बी है उसमें हम एक देख रहे हैं पहली इकाई। और पहली इकाई के अंतर्गत आपने देखा है हमने कृषि से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर लिया, उद्योग से रिलेटेड हो गई है। और अब देखेंगे हम सेवा क्षेत्र से रिलेटेड। सेवा क्षेत्र के अंतर्गत जो बेसिक चीज़ें हैं वो देखेंगे पहले, उसके बाद हम जो है उससे संबंधित जो कुछ मुद्दे और उनकी कुछ पहले हम देखेंगे, जो कि गवर्नमेंट क्षेत्र में अगर देखें तो उनके अंतर्गत देखेंगे कि इसको अपग्रेड करने के लिए क्या क्या चीज़ें यहाँ पे पहल देखने को मिलती है। इसके पहले बहुत सारे लेक्चर हमारे कवर हो चुके हैं, जैसे Indian Economy से रिलेटेड जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपने देखा होगा, कंप्लीट वहाँ पे देखने को मिलती है। एक कंप्लीट लेक्चर भी मैंने उसका डाल दिया था। कृषि का रिलेट, कृषि से अगर बात करें तो कृषि का भी आपको कंप्लीट लेक्चर देखने को मिलेगा, उद्योग का भी कंप्लीट लेक्चर देखने को मिलेगा। इसी प्रकार अब आगे देखेंगे हम सेवा क्षेत्र से रिलेटेड भी कंप्लीट एक लेक्चर, ठीक है। तो यहाँ आपको दो लेक्चर में हालांकि ये मिल जाएगा, परंतु आगे हम इसको जोड़कर एक ही कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर हम देखने वाले हैं अभी क्या जो भारत में है, भारत में सेवा क्षेत्र के संबंध में मुद्दे और उसके संबंध में कुछ पहल। तो आपको पता होगा सेवा क्षेत्र की अगर बात करूं मैं तो अर्थव्यवस्था के हमने क्षेत्रक पढ़े थे। अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक यानी सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी के बारे में बात किए थे, जिसके अंतर्गत हमने तीन चीज़ें देखे थे। तीन चीज़ें कौन कौन सी? एक तो होता है प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है, प्राइमरी सेक्टर जिसे बोलते हैं। दूसरा होता है द्वितीयक क्षेत्र, ठीक है, और तीसरा होता है टर्शियरी यानी तृतीयक क्षेत्र। तो यहाँ होता क्या है, देखिए प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आपको देखने को मिला था कृषि से रिलेटेड, कृषि और कृषि से रिलेटेड सारी जो गतिविधियाँ होती है वो किसके अंतर्गत शामिल की जाती है, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत शामिल की जाती है। जैसे मत्स्यिकी है, ठीक है, इसके अलावा हम देखें फॉरेस्ट से रिलेटेड है, कृषि है, और इनसे संबंधित जो भी चीज़ें है वो कहाँ आ जाती हैं, प्राथमिक क्षेत्र में आ जाती है। दूसरी हमने बात करें द्वितीय क्षेत्र। द्वितीय क्षेत्र का मतलब होता है औद्योगिक क्षेत्र, ठीक है। औद्योगिक क्षेत्र मतलब कृषि से जो भी मटेरियल यहाँ पे आता है उसको कच्चे माल के रूप में कहाँ उपयोग किया जाता है, सेकेंडरी सेक्टर में, यानी कि औद्योगिक क्षेत्र में यूज़ किया जाता है, और उसको प्रोड्यूस करके एक नया प्रोडक्ट यहाँ पे बनाया जाता है। अब उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए कुछ सपोर्टिंग चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सपोर्टिंग मतलब जैसे उद्योग से कोई मटेरियल बना है तो उसके लिए मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा उसको एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाना है तो ट्रांसपोर्टिंग की ज़रूरत पड़ेगी, यानी परिवहन की ज़रूरत पड़ेगी। सप्लाई करना कहीं, ठीक है, मार्केटिंग करना है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हमको देखने को मिलेगी, यानी संचार है, परिवहन है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ सेवाओं की ज़रूरत पड़ती है।
तो यहाँ पे सपोर्टिंग चीज़ों के रूप में जो सेवाएं प्रदान करता है वो तृतीयक क्षेत्र होता है। तृतीयक क्षेत्र मतलब सेवा क्षेत्र बोलते हैं, सर्विस सेक्टर। तो देखिए यहाँ पे हमने यहाँ चित्र के रूप में भी देख सकते हैं। यहाँ देखिए पहला है प्राथमिक क्षेत्र, दूसरा औद्योगिक क्षेत्र यानी कि द्वितीयक क्षेत्र, और तीसरा है तृतीयक क्षेत्र यानी सर्विस सेक्टर हम बात करें तो। तो देखिए आपको समझ में आ गया होगा सेवा क्षेत्र कहाँ पे आता है।
Unacademy आपके लिए लेकर आया है बहुत ही आकर्षक Free Plan, और Free Plan को एक्टिवेट करने के लिए आपको प्रोमो कोड यूज़ करना होगा SARKAR10। SARKAR10 promo code use करने के बाद आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं, जो कि है mppsc और व्यापम से संबंधित। इसके बेनिफिट्स क्या है Free Plan को हम देख लेते हैं। 500 से ज़्यादा Free Live classes यहाँ पे चल रही है पर वीक, और डाउट क्लियरिंग सेशन कराए जाते हैं एमपी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और डेली और weekly free live mock test यहाँ पे चलते हैं और इसका पेपर एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। और ये चार डिफरेंट एग्जाम को कवर कर रहे हैं, MPPSC prelims, MP police constable, MP SI, MP jail Prahari. Free live quiz यहाँ पे बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कराए जा रहे हैं सभी सब्जेक्ट को मिला करके। डेली यहाँ पे T twenty free test series चलती है जिसमें बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको आंसर इसके देने होते हैं। मंडे टू सैटरडे ये सीरीज चलती है डेली आठ बजे और इसका साढ़े आठ बजे से पेपर एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। ये टॉप एजुकेटर्स, एजुकेटर्स आप देख सकते हैं जो यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। आप वॉच कर सकते हैं डेली Free Live क्लास और इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है आपको टॉप एजुकेटर से। फ्री स्पेशल क्लासेस चल रही हैं यहाँ पे MPPSC, MP Police के लिए, MP SI के लिए और MP Jail Prahari, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और आप Free Mock Test ले सकते हैं। डेली टी ट्वेंटी जो फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें weekly free live full length mock test चल रहे हैं फॉर प्रिपरेशन किसके लिए, MPPSC prelims, MP jail Prahari, MP police, MP constable और MP SI। और इनका टेस्ट के बाद हर दिन हर टेस्ट के बाद यहाँ पे एनालिसिस कराया जा रहा है इन टॉप एजुकेटर्स के द्वारा MPPSC T twenty free test series में, जो कि साढ़े आठ बजे होती है। ठीक है, जो पेपर एनालिसिस होता है साढ़े आठ बजे होता है और जो टेस्ट लगता है वो, वो होता है आठ बजे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए आपको Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और इसके अंतर्गत आपको गोल चूज करना होगा mppsc और व्यापम, और यहाँ पे आपको फिर प्रोमो कोड डालना होगा SARKAR10। SARKAR10 promo code डालने के बाद आप इस Free Plan को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, Unacademy, let's crack it.
अब हम बात कर लेते हैं सेवा क्षेत्र के अंतर्गत कुछ चीज़ें। जैसे सेवा क्षेत्र की बात करें तो इसे सर्विस सेक्टर बोला जाता है। और सेवा क्षेत्र जो होता है अर्थव्यवस्था का वह क्षेत्र है जिसमें उपभोक्ताओं को विभिन्न प्रकार की सेवाएं प्रदान की जाती है। उदाहरण के रूप में हम देख सकते हैं इसका क्षेत्र काफ़ी व्यापक है, जिसके अंतर्गत हमको दूरसंचार देखने को मिलता है। दूरसंचार यानी कम्युनिकेशन की बात करें, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर यहाँ पे देखने को मिलता है। नहीं, जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर मतलब आज की डेट में आप देख सकते हैं बिना कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के कोई भी काम आसानी से नहीं किया जा सकता। जैसे कि आप पहले देखें तो रजिस्टर में या कॉपी में मेंटेन किया जाता था सारे रिकॉर्ड को, पर आज की डेट में आपको सारे जो डेटा है या जो भी डेटाबेस होता है वो कहाँ पे मेंटेन किया जाता है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के माध्यम से। इसके अलावा आप देखें ट्रांसपोर्ट के माध्यम अगर देखें, देखिए परिवहन, परिवहन भी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। होटल है, रेस्टोरेंट है, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत। जहाज रानी यानी शिपिंग, शिपिंग जो है वो भी कहाँ पे आता है, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत। नागर विमानन यानी कि सिविल एविएशन है, ये सारे जो है, ये सभी क्षेत्र जो है इससे लेकर साधारण जो घरेलू सेवा प्रदाता है वो उस तक भी सारी चीज़ें इसमें शामिल होती है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे हमको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती है, हमको देखने को मिलता है यहाँ पे पर्यटन देखने को मिलता है, आवास देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा भू संपदा, आधारभूत संरचना देखने को मिलती है, साथ में स्वास्थ्य और शिक्षा भी देखने को मिलता है, यानी जो हेल्थ और एजुकेशन है, ये सभी संबंधित सामाजिक क्षेत्र है, इसके अंतर्गत सारी क्रियाकलाप शामिल होती है सेवा क्षेत्र के अंतर्गत। इसके बाद सेवा क्षेत्र को तृतीय क्षेत्र भी यहाँ पे कहा जाता है, जैसे कि हमने देखा है। और बात करें डब्ल्यूटीओ की, डब्ल्यूटीओ का मतलब क्या होता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि विश्व व्यापार संगठन की यहाँ बात करें। और साथ में हम देखें आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो भारतीय रिजर्व बैंक है, हमारे देश का जो प्रधान बैंक है। इन सभी में अगर देखें तो इन सभी प्रतिष्ठित संस्थाओं के द्वारा निर्माण क्षेत्र को भी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत रखा जाता है। निर्माण यानी कंस्ट्रक्शन क्षेत्र है, वो भी किसके अंतर्गत शामिल किया जाता है, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत शामिल किया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए भारत में, भारत के जो जीबीए है, ठीक है, इसमें सेवा क्षेत्र का जो प्रदर्शन है उसका आधार वर्ष हमको देखने को मिलता है 2011-12। तो यहाँ देखिए क्षेत्र आपको दिया है, यहाँ पे जीबीए में शेयर जो दिया है 2018-19 के अनुसार। इसके अलावा जीबीए में जो वृद्धि है वो देखी गई, यहाँ पे देखिए अलग अलग क्षेत्र देखने को मिलता है, 16-17, 17-18, 18-19, ये तीन हमको देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ देखिए अभी हमको 18 और 19 के अनुसार देखना है, तो अंतिम अनुमान यहाँ देखने को मिलता है। जैसे कुल सेवा यानी निर्माण को छोड़कर अगर देखें तो यहाँ प्रतिशत में दिया है 54.3% यहाँ पे दिया है। उसके बाद अगर व्यापार, होटल, परिवहन, संचार और प्रसारण संबंधी सेवाओं की बात करें तो 18.3% यहाँ पे दिया है। वित्तीय, रियल एस्टेट और व्यावसायिक सेवाओं की बात करें तो यहाँ पे 21.3% यहाँ पे दिया है। लोक प्रशासन, रक्षा और अन्य सेवाओं की बात करें तो 14.7%। अब वृद्धि आप देख लीजिए तो तीनों को कैलकुलेट करके, यानी 16 17, 17 18 और 18 19, यहाँ पे आप तीनों को कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी किस किस प्रकार से वृद्धि और कमी हुई है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप स्क्रीन शॉट लेकर जो है इसको एक दो बार देख लेंगे तो आपको आसानी से सारी चीज़ यहाँ पे क्लियर हो जाएगी। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे एक चीज़ हमको देखने को मिलती है सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि जो जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जिसे हम बोलते हैं, इसमें सेवाओं का हिस्सा क्या है। तो देखिए जैसे कि प्राथमिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र यानी कि कृषि, दूसरा है औद्योगिक क्षेत्र यानी कि हम देखें तो सेकेंडरी सेक्टर जिसे बोलते हैं, तो इनका भी हमने जीडीपी में योगदान देखे थे। तो सबसे अधिक योगदान हालांकि आज की डेट में हमको सर्विस सेक्टर का ही देखने को मिलता है, क्योंकि भारत की बात कर लेते हैं तो भारत में प्राथमिक क्षेत्र हुआ था, प्राथमिक क्षेत्र से अपग्रेड होकर उसको जाना कहाँ था, सेकेंडरी सेक्टर में, पर हुआ नहीं ऐसा। ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि सीधे सीधे छलांग लगाकर वहाँ पर सर्विस सेक्टर में छलांग लगा दी गई, तो जो बीच का जो क्षेत्र है यानी कि औद्योगिक क्षेत्र यहाँ पे क्या हो गया है, डगमगा गया, यानी कि आज भी हमारा जो औद्योगिक क्षेत्र है वो कमज़ोर साबित हो रहा है और सर्विस सेक्टर सीधे सीधे यहाँ पे, अब आपको पता होगा सर्विस सेक्टर में टेक्निकल यानी कि एक स्किल की ज़रूरत पड़ती है। अगर किसी को जॉब चाहिए तो यहाँ पे स्किल की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि अगर किसी के पास स्किल नहीं है तो यहाँ पे जॉब करना पॉसिबल नहीं होता है। पर प्राथमिक क्षेत्र जो होता है सबसे लो लेवल का होता है, वहाँ पे कोई मतलब काम करना नहीं चाहता, वहाँ से सीधे पलायन करके कहाँ जा रहा है, सर्विस सेक्टर में।
अब इसके अलावा रोजगार की बात करें तो रोजगार हमको ज़्यादा कहाँ पे देखने को मिलता है? औद्योगिक क्षेत्र में। अगर उद्योग ज़्यादा से ज़्यादा लगाए गए, लगाए जाएँ तो रोजगार की वृद्धि होगी और गरीबी, निर्धनता और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे समस्याओं का जो है सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। पर भारत में ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं सकल घरेलू उत्पाद में सेवाओं का हिस्सा क्या है। देखिए यहाँ दो हज़ार अठारह उन्नीस की बात करते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र का महत्वपूर्ण योगदान है और 2018-19 में भारत के सकल मूल्य वर्धन समृद्धि यानी कि जीवीए ग्रोथ जिसे बोलते हैं, इसमें 54% भागीदारी के साथ सेवा क्षेत्र भारत के आर्थिक विकास का प्रमुख संचालक बना हुआ है। फिर यहाँ देखें 2004-5 से 2014-15 की बात करें, इस अवधि में हमको क्या देखने को मिला, लगभग 10 वर्ष में, ठीक है। तो इस अवधि में सेवा क्षेत्र की वार्षिक वृद्धि दर जो है 10.3% रही, जो कि इस अवधि में सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी की संयुक्त वार्षिक वृद्धि दर जो है 8.5% से अधिक थी। फिर 17-18 में सेवा क्षेत्र जो है उसकी वृद्धि 8.1 और 2018-19 की बात करें तो यहाँ पे कम होकर 7.5 रह गए, जो कि हमने ऊपर टेबल में देखा है। साथ में भारत के जो कुल रोजगार है उसमें लगभग एक चौथाई भाग सेवा क्षेत्र द्वारा प्रदान किया जा रहा है। मतलब मान लीजिए 100% अगर रोजगार मिल रहा है तो 25% ओनली सेवा क्षेत्र के द्वारा यहाँ पे प्रदान किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे स्किल की ज़रूरत पड़ती है, मतलब किसी व्यक्ति के पास स्किल है तो वो यहाँ पे रोजगार पा सकता है और नहीं तो नहीं। पर जबकि बात करें हम औद्योगिक क्षेत्र की, तो औद्योगिक क्षेत्र में हम देख सकते हैं वहाँ पे निचले लेवल से लेकर बड़े लेवल तक यहाँ पर रोजगार प्रदान किए जाते हैं। तो भारत में उद्योग क्षेत्र को बढ़ावा देना जो है काफ़ी ज़रूरी हो गया है, तभी यहाँ पे अर्थव्यवस्था में ग्रोथ हो पाएगी। और आज की डेट में आपको पता होगा हमारी अर्थव्यवस्था यानी भारत की अर्थव्यवस्था माइनस ट्वेंटी थ्री परसेंट नीचे चल रही है, तो इसका कारण भी ये हो सकता है। तो हमको सारे क्षेत्रों में यहाँ पे विशेष ध्यान देना पड़ेगा, यानी प्राथमिक क्षेत्र में भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, औद्योगिक क्षेत्र यानी सेकेंडरी सेक्टर में भी ध्यान देना पड़ेगा और सर्विस सेक्टर यानी कि तृतीयक क्षेत्र में भी ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। इसके अलावा भी तीन दो क्षेत्र और होते हैं, चतुर्थ और पंचम नंबर का भी होता है, तो वो हमको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। चलिए आगे देखते हैं वैश्विक वाणिज्यिक सेवा के निर्यात आयात में भारत का स्थान क्या क्या है। तो यहाँ पे हमको देखने को क्या मिलेगा, जैसे डब्ल्यू टी ओ की बात करें यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसे हिंदी में बोला जाता है विश्व व्यापार संगठन, तो विश्व व्यापार संगठन के कुछ आंकड़े हैं, उनके अनुसार भारत के वाणिज्यिक सेवाओं के निर्यात और आयात में विश्व के शीर्ष जो 10 देश है उसमें इसको शामिल कर लिया गया है। यानी कि टॉप 10 कंट्री में अगर देखें तो यहाँ पे शामिल है हमारा भारत। और यहाँ देखें आपको देखने को मिलेगा, देखिए कहाँ पे है, 8वें नंबर पर है हमारा भारत। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए निर्यात की जो रैंकिंग है वो यहाँ पे 8वें नंबर पर दिख रही है। निर्यात की हिस्सेदारी यहाँ देखें 3.5 है और आयात की हिस्सेदारी 10 है, ठीक है। और आयात की जो हिस्सेदारी प्रतिशत में देखें तो 3% है। यहाँ देखें, देखिए वर्ष 2017 की बात करते हैं। वर्ष 2017 में भारत का निर्यात में जो है 8वां और आयात में 10वां स्थान था, जो कि हमने अभी टेबल में देखे। और 2016 में इसके स्थान में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। विश्व के वाणिज्यिक सेवा निर्यात में भारत की हिस्सेदारी पिछले दशक से जो है निरंतर बढ़कर यहाँ पे 2017 में क्या हो गई है, तीन दशमलव तीन दशमलव पाँच पर पहुंच गई है। भारत के कुल सेवा निर्यात में कंप्यूटर व जो आईसीटी है, ठीक है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजी क्षेत्र है, उस क्षेत्र में देखें तो व्यापार सेवाओं तथा यात्रा सेवाओं का जो योगदान है पचहत्तर प्रतिशत यहाँ निर्यात में योगदान है, जबकि कुल सेवा आयात में व्यापार सेवाओं, परिवहन एवं यात्रा सेवाओं का लगभग यहाँ पर सत्तर प्रतिशत योगदान देखने को मिलता है। तो ये तो हमने देखे वैश्विक वाणिज्यिक सेवा के निर्यात आयात में भारत का स्थान क्या था। इसके अलावा देखिए ये जो टेबल है आपको देखने मिला, टॉप टॉप लेवल पर आपको संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए यूएसए दिख रहा है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका। देखिए रैंकिंग वन में दिख रहा है, जिसकी हिस्सेदारी भी आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, यानी निर्यात की हिस्सेदारी चौदह दशमलव चार प्रतिशत और आयात की हिस्सेदारी दस दशमलव दो प्रतिशत देखने को मिलती है। आगे देखते हैं हम भारत में जो सेवा है, सेवा के नियोजन, नियोजन का मतलब क्या होता है, प्लानिंग, ठीक है, प्लानिंग होता है। और यहाँ पे भारत के अंतर्गत देखें तो हमको एक रिपोर्ट देखने को मिलती है जिसे हम बोलते हैं एनएसएसओ की रिपोर्ट। एनएसएसओ का मतलब होता है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, जिसे शॉर्ट में एनएसएसओ बोला जाता है, और हिंदी में अगर बात करें तो इसको बोला जाता है राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन। इसकी रिपोर्ट के अनुसार देखें तो यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र में जो नियोजित प्रत्येक व्यक्ति है, मतलब प्रत्येक हाँ हज़ार व्यक्ति, जैसे एक हज़ार व्यक्ति ग्रामीण क्षेत्र में देख लेते हैं हम, ठीक है, गाँव वाले एरिया में, तो वहाँ 240 व्यक्ति, एक हज़ार व्यक्ति में से 240 व्यक्ति जो है सेवा क्षेत्र में नियोजित है, ठीक है, किसके अंतर्गत, सेवा क्षेत्र में रोजगार प्राप्त कर रहे हैं 240 व्यक्ति प्रत्येक हज़ार में से। इसके अलावा बात करते हैं शहरी, तो शहरी में आपको इसकी संख्या बढ़ती हुई नजर आती है। जैसे एक हज़ार व्यक्ति की बात करें, एक हज़ार में से आपको छः सौ तिरासी व्यक्ति यहाँ पर रोजगार प्राप्त यानी कि नियोजित सेवा क्षेत्र में नियोजित देखने को मिलते हैं। सभी जो नगर है, नगरों में सेवा क्षेत्र में नियोजित कामगारों का जो अनुपात है, अनुपात है प्राथमिक व द्वितीयक क्षेत्र में नियोजित कामगारों से अधिक माना जाता है, यानी कि जितना कि प्राथमिक क्षेत्र में और दूसरा है द्वितीयक क्षेत्र, दोनों के जो अनुपात है उससे अधिक अनुपात कहाँ देखने को मिलता है, सेवा क्षेत्र में, यानी कि सेवा क्षेत्र सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला क्षेत्र माना जा रहा है वर्तमान में। और नगरीय भारत में पंद्रह वर्ष व उससे अधिक आयु वाले जो पुरुष है, पुरुष जो कामगार है या जो कर्मचारी है रोजगार प्राप्त करने वाले, उनमें लगभग 59% यहाँ पे देखने को मिलता है पुरुष। और महिलाओं की अगर बात करें तो महिलाओं का लगभग प्रतिशत यहाँ कितने देखने को मिलता है, 53% देखने को मिलता है। और प्रथम श्रेणी के सभी महानगर की अगर बात करें तो यहाँ पे चौंसठ प्रतिशत पुरुष और सड़सठ प्रतिशत महिला कामगार यहाँ पे सेवा क्षेत्र में नियोजित है। इसके अलावा हमको देखने को मिलता है सेवा क्षेत्र में जो रोजगार है, यानी कि एम्प्लॉयमेंट इन जो है सर्विस सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे हमको भारत में सेवा क्षेत्र के अंतर्गत चौंतीस प्रतिशत लोग यहाँ पे रोजगार प्राप्त कर रहे हैं, जबकि सेवा क्षेत्र का जो जीवीएम योगदान है, ठीक है, जीवीएम में जो योगदान है वो चौवन प्रतिशत यानी 54% देखने को मिलता है। और भारत का सेवा क्षेत्र समानुपाती रोजगार उत्पन्न नहीं कर पा रहा है। विश्व श्रम संगठन जिसे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, शॉर्ट में अगर बात करें तो यहाँ पे आईएलओ इसको बोला जाता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर की एक संस्था है जो मतलब लेबर से रिलेटेड जो भी मामले हैं उसको मेंटेन करने का काम करती है। और इसी के अनुसार देखें तो विश्व के शीर्ष पंद्रह देश, विश्व के शीर्ष पंद्रह देशों में भारत व चीन को छोड़कर अधिकांश देश में कुल रोजगार का दो बटा तीन, ठीक है, टू अपॉइंट थ्री हम देखें तो दो बटा तीन यहाँ भाग सेवा क्षेत्र प्रदान कर रहा है रोजगार, ठीक है। इसके अलावा कुछ यहाँ पे डाटा आपके सामने दिया है। देखिए देश में क्षेत्रवार रोजगार की प्रवृत्ति जिसके अंतर्गत समग्र संख्या जो कि मिलियन में आपको देखने को मिल रही है, तो अलग अलग सन की यहाँ डेट दिख रही है। जैसे क्षेत्रक में देख लेते हैं कृषि, उद्योग और सेवा। सेवा के अंतर्गत बहुत सारी सेवाएं आपको देखने को मिलती है, जैसे व्यापार, होटल है, रेस्टोरेंट है, परिवहन है, भंडारण, संप्रेषण है, वित्तीय बीमा, भूसंपदा, व्यवसाय सेवाएं, सामुदायिक, सामाजिक और निजी सेवाएं देखने को मिलती है। तो कृषि की अगर बात करें यहाँ पे तो उन्नीस सौ तिरानवे और चौरानवे में हमको देखिए मिलियन में देखने को मिल रहा है दो सौ चार दशमलव तीन, जो कि प्रतिशत में यहाँ इकसठ दशमलव एक प्रतिशत यहाँ देखने को मिलते हैं। यानी कि ये जो है रोजगार की प्रवृत्ति यहाँ पे देखने को मिल रही है कृषि क्षेत्र में दो सौ चार मिलियन लगभग, कौन से सन में ये उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में। वहीं दो हज़ार नौ की बात करें, दो हज़ार नौ दस तो यहाँ दो सौ बीस हो गई है, देखिए संख्या बढ़कर हो गई है, परंतु जनसंख्या के हिसाब से ये प्रतिशत कम होता जा रहा है, क्योंकि जब बात करें उन्नीस सौ तिरानवे की तो यहाँ जनसंख्या कम थी, परंतु यहाँ पे जो रोजगार था वो ज़्यादा था। अब रोजगार ज़्यादा हो गया उसके बाद भी प्रतिशत कम है, क्यों? क्योंकि जनसंख्या बढ़ गई है और जनसंख्या के हिसाब से प्रतिशत कम आ रहा है। अब दो हज़ार ग्यारह की बात कर लेते हैं, ग्यारह बारह की, तो यहाँ दो सौ चार था और प्रतिशत और फिर घटकर सामने आ गया। उद्योग की बात करें तो उद्योग में देखिए fifty three percent, fifty three दशमलव पाँच परसेंट यहाँ जो है मतलब मिलियन में है ये, तिरपन दशमलव पाँच मिलियन, जो कि सोलह परसेंट यहाँ पर रोजगार देखने को मिलता है। फिर यहाँ दो हज़ार नौ में ninety three point one million यहाँ देखने को मिलता है और यहाँ परसेंटेज देखिए आप इक्कीस दशमलव आठ परसेंट है। और उसके बाद दो हज़ार ग्यारह बारह की बात करें तो एक सौ छः दशमलव एक मिलियन यहाँ देखने को मिलता है और चौबीस दशमलव चार यहाँ पे परसेंटेज देखने को मिलता है। सेवा क्षेत्र में आपको इसकी संख्या ज़्यादा देखने को मिलती है, परंतु यहाँ देखिए यहाँ तो कम थी, ठीक है, मतलब कहाँ पे उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में, क्योंकि यहाँ सेवा क्षेत्र उतना अधिक विकसित नहीं हुआ था। जब धीरे धीरे समय घटा तो यहाँ देखिए आप देख सकते हैं दो हज़ार नौ और दस में आपको एक सौ तेरह दशमलव सात मिलियन यहाँ देखने को मिलता है, परसेंटेज थोड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा। फिर आपको एक सौ तेईस देखने को मिलता है। तो यहाँ देखिए आपको काफ़ी अधिक यहाँ पे रोजगार जो है कहाँ देखने को मिलता है, सबसे अधिक रोजगार आपको कृषि के क्षेत्र में देखने को मिलता है, परंतु कृषि उतना अपग्रेड क्षेत्र नहीं है, ना कि कृषि के ऊपर देखिए अभी वर्तमान में गवर्नमेंट भी कृषि पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही है। और वर्तमान में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारी जो कृषि से रिलेटेड जो अध्यादेश आए हैं, विधेयक आए हैं, तो किसानों के आंदोलन भी आपको वर्तमान में देखने को मिलते हैं। खास करके अगर देखें हरियाणा पंजाब तरफ अगर देखें उत्तर भारत में, तो वहाँ पर भी आपको ये आंदोलन पूरे भारत में आज की डेट में देखें तो ये आंदोलन आपको देखने को मिलते हैं गवर्नमेंट की जो अध्यादेश है उसके विरोध में। अब देखो आगे होता क्या है इसके बारे में, यहाँ आप देख सकते हैं, देखिए ये जो विभिन्न सेवाएं हैं उनमें आपको क्या क्या योगदान देखने को मिलता है, तो ये आप यहाँ कैलकुलेट कर सकते हैं। और कुल सेवाओं की बात करते हैं, यहाँ पे आपको टोटल सेवाएं देखने को मिलती है। अब बात करते हैं सेवाओं की राज्यवार तुलना। सेवाओं की राज्यवार तुलना यानी कि हम देखें तो यहाँ पे स्टेट वाइज जो कंपैरिजन है सर्विस का वो हमको देखने को मिलता है। और यहाँ पे केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय जिसे हम सी एस ओ बोलते हैं, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस जिसे बोलते हैं इंग्लिश में सीएसओ, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय। इसके द्वारा नए आधार वर्ष, नए आधार वर्ष कौन सा, 2011-12, 2011-12 के अनुसार कुछ आंकड़े यहाँ जारी किए गए। उससे स्पष्ट है कि सेवा क्षेत्र का जो 15 राज्य है, साथ में संघ राज्य यानी कि स्टेट और जो यूनियन टेरिटरी है, उनका काफ़ी अधिक यहाँ पे महत्व देखने को मिलता है। जो 15 राज्य है उन्हीं का यहाँ पे महत्व देखने को मिलता है इस क्षेत्र में, और जिनका सकल मूल्य वर्धन में आधे से अधिक का योगदान देखने को मिलता है। बाकी की अगर बात करें तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा 28 राज्य आपको देखने को मिलेंगे भारत के अंतर्गत, और 8 आपको यूनियन टेरिटरी देखने को मिलेगी। तो आप देखिए 28 और 8 कितने होगा, 36। 36 में आपको ओनली 15 यहाँ पे आधे से अधिक का योगदान दे रहे हैं। मतलब समझ रहे हैं आप कि देखिए काफ़ी अच्छा यहाँ देखने को मिल रहा है। बाकी के जो राज्य है वो कम यहाँ परफॉर्म कर पा रहे हैं। और इन राज्यों में मुख्य सेवाओं की बात करें तो मुख्य सेवाएं कौन-कौन सी हो सकती है, जैसे व्यापार हो गया, होटल हो गया, रेस्टोरेंट हो गया। इसके उपरांत अगर देखें तो कुछ संपत्ति हम देख देख सकते हैं, रिहायशी मकान का स्वामित्व, कारोबार सेवाएं, इनका स्थान यहाँ देखने को मिलता है। एक राज्य से दूसरे राज्य के मध्य सेवा सेवा क्षेत्र की जो जीवीए है उसमें हिस्सेदारी और जो वृद्धि है उसके संदर्भ में व्यापक अंतर पाया गया है। साथ में हम देखें तो जो 32 राज्य एवं संघ राज्य जो क्षेत्र है उनमें से जिनके लिए 2016-17 के आंकड़े उपलब्ध है, या फिर अभी करंट में मतलब जो एडिटिंग यानी कि अपडेट होते जा रहे हैं, तो अपडेटिंग जो वर्ष है उनके लिए आंकड़े यहाँ पे उपलब्ध है। सेवा जो है जीबीए में हिस्सेदारी के संदर्भ में अगर देखें तो चंडीगढ़ है, दिल्ली है, उसके अलावा सिक्किम है, तो ये हमको देखने को मिलता है। तो चंडीगढ़ का जो है अट्ठासी लगभग नवासी परसेंट यहाँ देखने को मिलता है हिस्सेदारी। दिल्ली में आपको पचासी परसेंट के आसपास हिस्सेदारी देखने को मिलता है, जो कि टॉप लेवल पर है चंडीगढ़ और दिल्ली। सिक्किम की अगर बात करें तो सिक्किम सबसे निचले पायदान पर देखने को मिलता है, यानी कि निम्न हिस्सेदारी के कारण वो सबसे निचले पायदान पर देखने को मिलता है। फिर यहाँ देखें हम, देखिए सेवा, सेवा क्षेत्र में अगर देखें तो जीवीए वृद्धि के संदर्भ में तेलंगाना, तेलंगाना आप देख सकते हैं नीचे जो मतलब दक्षिण भारत में अगर देखें तो दक्षिण भारत में एक राज्य है तेलंगाना, उसकी 10.7% यहाँ पे हिस्सेदारी है जो कि टॉप लेवल पर है। और त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा 3% पर निचले पायदान पर पाया जा रहा है। इसके अलावा आप इस डाटा को जो है स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं। सेवा क्षेत्र में एफडीआई, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसे बोलते हैं, विदेशी, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश हम इसे बोलें तो इंग्लिश में इसको विदेशी प्रत्यक्ष निवेश बोला जाता है। और सेवा क्षेत्र में जो एफडीआई है, एफडीआई इक्विटी अंतर अंतर्वाह जो है भारत में होने वाले कुल एफडीआई इक्विटी का जो 60% से अधिक पाया गया है। तो इसका कुछ डाटा यहाँ पे दिया गया है। जैसे सेवा क्षेत्र की अगर बात करें बहुत सारी सेवाएं आपको दिख रही हैं यहाँ पर। देखिए ऐसे वित्त है, व्यवसाय है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर हार्डवेयर है, व्यापार है, दूरसंचार है, सूचना एवं प्रसारण है, होटल, पर्यटन और बहुत सारी यहाँ पे सेवाएं आपके सामने नजर आ रही है, जिनका यहाँ पे देखिए अंतर्वाह जो है मिलियन अमेरिकी डॉलर में देखने को मिल रहा है 2016, 17, 17, 18 और 18, 19। तो आप इनको एक प्रकार से यहाँ देखेंगे, रटना नहीं है आपको, सिर्फ यहाँ पे इसको निहारना है कि एक दो बार आप देख लिए, आपके दिमाग में एक पिक्चर क्रिएट हो गई, ताकि आप कभी जब डाटा से संबंधित कुछ लिखो मेंस में तो आपको वहाँ पे भी आसानी से आपकी हेल्प करे।
चलिए आगे देखते हैं राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अधिकार नीति। तो ये है क्या, यहाँ आप देखिए 12 मई 2016 की बात करते हैं तो 12 मई 2016 को केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा स्वीकृत इस नीति के माध्यम से समस्त बौद्धिक संपदाओं के मध्य सहयोग संभव होगा तथा आवश्यक नियम भी तैयार यहाँ पे किए जाएंगे। इसी के अलावा यह नीति जो है ज्ञान विकास संगठन, ज्ञान और जो विकास संगठन है, शिक्षा संस्थान है तथा अन्य हितधारक है, उसमें रचनात्मक व नवाचार को प्रोत्साहित करेगी। साथ ही देख सकते हैं हम 2018 यानी जनवरी 10 जनवरी 2018 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा एफडीआई नीति, ठीक है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी कि विदेशी प्रत्यक्ष निवेश नीति जो है उसमें संशोधन अनुमोदित किया गया और इसी के अनुसार यहाँ पे एकल बॉन्ड खुदरा व्यापार, एकल बॉन्ड खुदरा व्यापार हेतु स्वतः मार्ग के द्वारा 100% एफडीआई की अनुमति दी गई। अब एफडीआई होता क्या है? फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी विदेशी प्रत्यक्ष निवेश। तो इसको बोला क्या जाता है, जैसे कोई एक देश है, मान लीजिए हमारे अलावा, हमारे भारत के अलावा कोई अन्य देश है, अन्य देश के द्वारा हमारे भारत में कोई कंपनी खोली जा रही है और कंपनी खोलने के लिए यहाँ पे पैसा लगाया जा रहा है, तो उस पैसे को हम क्या बोलेंगे, एफडीआई, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी कि विदेशी प्रत्यक्ष निवेश। तो यहाँ पे एफडीआई वही बात की जा रही है। तो 100% एफडीआई की अनुमति दी गई और एयर इंडिया में विदेशी जो एयरलाइंस है उसको 49% तक निवेश करने की अनुमति दी गई, यानी कि 49% यहाँ पर उसके शेयर रहेंगे अन्य जो कंपनी जिसके द्वारा लगाई गई है, मतलब जिसके द्वारा पैसा लगाया गया है अन्य देश के द्वारा। इसके अलावा अर्थव्यवस्था की जो है उदारता की बात करें, उदारता आप देख सकते हैं अर्थव्यवस्था की, तो यहाँ देखिए सकल मूल्य वृद्धि जिसे हम जीवीए बोलते हैं, ग्रॉस वैल्यू एडिशन, इसकी प्रतिशत के रूप में अगर देखें तो सेवाएं जो है, सेवाओं सहित कुल व्यापार द्वारा प्रदर्शित जो अर्थव्यवस्था है इसकी पूर्ण उदारता वर्ष 2004 की बात करें, 2004-5 में अड़तीस दशमलव अड़तीस दशमलव एक परसेंट थी और इसकी तुलना में वर्ष 2013 और 14 की बात करें, वर्ष 2013-14 में यहाँ पे इक्यावन प्रतिशत के आसपास या उससे ऊंची जो है उदारता प्रस्तुत की गई। सरकार ने एफडीआई नीति में उल्लेखनीय परिवर्तन किया, जिससे क्या हुआ, यह सुनिश्चित किया जा सका कि भारत विदेशी निवेश का आकर्षक गंतव्य बना रहे। जैसे कि अगर बात करें एफआईपीबी, ठीक है, एफआईपीबी यानी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड। दूसरा देख सकते हैं आई I B B I, I B B I यानी कि insolvency and bankruptcy board of India इसे बोला जाता है फुल फॉर्म। फिर एक होता है I P R जिसे हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट बोलते हैं। तो ये तीनों चीज़ों की बात करें तो इन नीति को स्पष्ट रूप से परिभाषित किया गया। इनके फुल फॉर्म आप जो है या तो गूगल सर्च करके लिख सकते हैं या फिर आप एक बार और सुन लीजिए। एफ I P B का मतलब होता है फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड और आई बी बी आई का मतलब होता है insolvency and bankruptcy board of India. फिर I P R का मतलब होता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। तो ये तीनों हमको इसकी नीति स्पष्ट रूप से देखने को मिलती है। इसके अलावा अप्रैल 2002 से, सॉरी यहाँ पे अप्रैल 2000 से अगर देखें, 2000 से सितंबर 2018 के दौरान भारत में वित्तीय तथा गैर वित्तीय सेवा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर्वाह के लिए पांच यहाँ पे शीर्ष देश रहे। मॉरिस, कौन कौन से? मॉरिशस, सिंगापुर, ब्रिटेन, ठीक है, मतलब यहाँ पे देखिए Mauritius, Singapore, Japan, Britain, Netherland, ये सारे हमको यहाँ पे देखने को मिले। तो ये देख सकते हैं आप अर्थव्यवस्था की उदारता के अंतर्गत प्रमुख सेवाओं का प्रदर्शन यहाँ देखें तो प्रमुख सेवाओं के प्रदर्शन के अंतर्गत हमको क्या देखने को मिलता है। देखिए ये चीज़ तो हम जो है इसके बाद वाले टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हम अभी देख लेते हैं हमने क्या क्या चीज़ें देखे हैं, इसके नेक्स्ट क्लास में हम जो है बाकी की चीज़ें देख लेंगे। देखिए हमने सेवा क्षेत्र के बारे में जाना, सेवा क्षेत्र किसके अंतर्गत आता है, तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत वो देखा कौन कौन सी सेवा आपको देखने को मिलती है, क्या परसेंटेज यहाँ जो है सकल घरेलू उत्पाद में देखने को मिला, वाणिज्य वैश्विक वाणिज्यिक सेवा के निर्यात आयात में भारत का स्थान देखने को मिला, भारत में सेवा जो नियोजन है उसके बारे में देखें। फिर उसके बाद देखें तो देखिए यहाँ पे हमको जो है सेवा क्षेत्र में रोजगार के अंतर्गत चीज़ें हमने देखें, सेवाओं की राज्य के अनुसार तुलना देखें, इसके बाद अर्थव्यवस्था की उदारता देखें। तो ये हम इसके बाद देखेंगे प्रमुख सेवाओं का प्रदर्शन, ठीक है। आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उत्तर लेखन ग्रुप को भी आप ज्वाइन करिए कर लीजिए, ठीक है। उस इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और उसमें आपको उत्तर मतलब जो क्वेश्चन है अभी थोड़े दिन से यहाँ प्रोवाइड नहीं किए जा रहे थे, परंतु अब जो है मैं कोशिश करूँगा प्रतिदिन के अनुसार उसमें क्वेश्चन प्रोवाइड करने की, तो आप आंसर राइटिंग करके अपनी मेंस की प्रैक्टिस आसानी से अच्छी मतलब मजबूत कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।
Unacademy ऐप लेकर आया है बहुत ही आकर्षक Free Plan, और Free Plan को एक्टिवेट करने के लिए आपको प्रोमो कोड यूज़ करना होगा SARKAR10। SARKAR10 promo code use करने के बाद आप इस प्लान को अनलॉक कर सकते हैं, जो कि है mppsc और व्यापम से संबंधित। इसके बेनिफिट्स क्या है Free Plan को हम देख लेते हैं। 500 से ज़्यादा Free Live classes यहाँ पे चल रही है पर वीक, और डाउट क्लियरिंग सेशन कराए जाते हैं एमपी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। 50 से ज़्यादा टॉप एजुकेटर्स यहाँ पे पढ़ा रहे हैं और डेली और weekly free live mock test यहाँ पे चलते हैं और इसका पेपर एनालिसिस भी कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। और ये चार डिफरेंट एग्जाम को कवर कर रहे हैं, MPPSC prelims, MP police constable, MP SI, MP jail Prahari. Free live quiz यहाँ पे बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कराए जा रहे हैं सभी सब्जेक्ट को मिला करके। डेली यहाँ पे T twenty free test series चलती है जिसमें बीस क्वेश्चन होते हैं, बीस मिनट में आपको आंसर इसके देने होते हैं। मंडे टू सैटरडे ये सीरीज चलती है डेली आठ बजे और इसका साढ़े आठ बजे से पेपर एनालिसिस कराया जाता है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा। ये टॉप एजुकेटर्स एजुकेटर्स आप देख सकते हैं जो यहाँ पे पढ़ा रहे हैं। आप वॉच कर सकते हैं डेली Free Live क्लास और इंटरेक्ट करने का मौका मिलता है आपको टॉप एजुकेटर से। फ्री स्पेशल क्लासेस चल रही हैं यहाँ पे MPPSC, MP Police के लिए, MP SI के लिए और MP Jail Prahari, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। और आप Free Mock Tests ले सकते हैं। डेली टी ट्वेंटी जो फ्री टेस्ट सीरीज चल रही है उसमें weekly free live full length mock test चल रहे हैं फॉर प्रिपरेशन किसके लिए, MPPSC prelims, MP jail Prahari, MP police, MP constable और MP SI। और इनका टेस्ट के बाद हर दिन हर टेस्ट के बाद यहाँ पे एनालिसिस कराया जा रहा है इन टॉप एजुकेटर्स के द्वारा MPPSC T twenty free test series में, जो कि साढ़े आठ बजे होती है। ठीक है, जो पेपर एनालिसिस होता है साढ़े आठ बजे होता है और जो टेस्ट लगता है वो वो रहता है आठ बजे।
इसके लिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए आपको Unacademy का ऐप डाउनलोड करना होगा और इसके अंतर्गत आपको गोल चूज करना होगा mppsc और व्यापम, और यहाँ पे आपको फिर प्रोमो कोड डालना होगा सरकार टेन। सरकार टेन प्रोमो कोड डालने के बाद आप इस Free Plan को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो देर किस बात की, Unacademy, let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves। तो चलिए अर्थव्यवस्था के अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं अगला टॉपिक, जिसके अंतर्गत देखेंगे हम प्रमुख सेवाओं का प्रदर्शन। इसके अंतर्गत जो है यानी कि हम यहाँ पे मेंस के अंतर्गत टॉपिक कंप्लीट कर रहे हैं, तो आप जो है रेगुलर यहाँ पे क्लास इसको देख रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होगी। पीछे हमने जो सारी चीज़ें पढ़े हैं उसके आगे की ये चीज़ है, ठीक है। यहाँ पे इसके अंतर्गत बात करें तो यहाँ पे हमको जो देखने को मिलेगा विकास व संबंधित जो संकेतक है उसके माध्यम से हमको स्पष्ट रूप से देखने को मिलता है जो दूरसंचार है, ठीक है। दूरसंचार यानी कि कम्युनिकेशन है, रेलवे है, पर्यटन है, इन सभी सेवाओं में लगातार बेहतर प्रदर्शन हो रहा है। और वहीं अगर बात करें तो अन्य क्षेत्र जो है अभी मंदी के दौर में उभर रहे, मंदी के दौर से हमको निकलते हुए नजर आ रहा है। कुछ प्रमुख सेवा है उनका विवरण हम देखें तो हमको बैंकिंग सेवा देखने को मिलती है और कुछ हमको देखने को मिलती है होटल व रेस्टोरेंट से रिलेटेड सेवाएं देखने को मिलती है। इसके अलावा पर्यटन भी है इसके अंतर्गत शामिल है। तो हमको दोनों चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है। तो पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे देखिए बैंकिंग से रिलेटेड कुछ चीज़ें देखने को मिलती है तो वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। बैंकिंग सर्विस यानी आज़ादी के बाद की बात करें तो बैंकिंग जो है, बैंकिंग क्षेत्र एक तीव्र वृद्धि वाला क्षेत्र बन गया है। वहीं बात करें 1990 की तो 1990 के दशक में इस क्षेत्र की वृद्धि दर जो है लगभग तेरह प्रतिशत तथा दो हज़ार मतलब दो हज़ार चार पाँच या फिर दो हज़ार चार पाँच से दो हज़ार नौ दस की बात करें तो इसके दौरान पंद्रह पंद्रह प्रतिशत प्रतिवर्ष यहाँ पर देखने को मिली थी। मजबूत बैंकिंग प्रणाली तथा साख की आसानी से उपलब्धता के कारण बैंकिंग क्षेत्र काफ़ी तीव्र गति से विकास कर रहा है। इसके बाद हम बैंकिंग सेक्टर से रिलेटेड वो सारी चीज़ें यहाँ पे पढ़ेंगे, यानी कि बैंकिंग व्यवस्था से रिलेटेड जो कि आपके सिलेबस में देखने को मिलती है। 2010-11 में बैंकिंग व बीमा क्षेत्र सकल घरेलू उत्पाद के 13.5% का प्रतिनिधित्व कर रहा है। इसके अलावा हम बात करें यहाँ पे होटल व रेस्टोरेंट सहित पर्यटन जो है, तो संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन जो संगठन है जिसके अंतर्गत देखें तो हमको देखने को मिलता है UNWTO, ठीक है, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन यानी United Nation World Tourism Organisation, इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई और इसमें हमको दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार पंद्रह में वैश्विक आय में पर्यटन क्षेत्र का योगदान दस प्रति-, दस दशमलव दो प्रतिशत रहा और यह विश्व के सबसे बड़े रोजगार उत्पादकों में से एक है। और इसके कार्यबल अधिक जो है, मतलब कार्यबल जो है अधिकांश हिस्सा महिलाओं का देखने को मिलता है। साथ ही हम देखें यहाँ पे हमको देखें पर्यटक वीज़ा की बात करें तो भारत में 4 नए अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर जो पर्यटक वीज़ा है इसकी सुविधा को विस्तारित किया गया है। भारत में पर्यटन और होटल उद्योग के विकास का कार्य भारत पर्यटन विकास निगम का है। साथ में हम देखें तो नई चिकित्सा जो वीज़ा श्रेणी है उसकी भी यहाँ बात कर लेते हैं।
तो यहाँ देखिए चिकित्सा उपचार के लिए भारत आने वाले जो विदेशी पर्यटक हैं उनको आकर्षित करने हेतु ये नई चिकित्सा वीजा जो श्रेणी है इसकी शुरुआत की गई। इसके अलावा जीडीपी में इसका योगदान हमको 1.5% देखने को मिलता है। मतलब जो होटल व रेस्टोरेंट है क्षेत्र, पर्यटन क्षेत्र है, इसका महत्वपूर्ण उपक्षेत्र है। भारत की जीडीपी में इसका 1.5% यहाँ पे योगदान देखने को मिलता है। साथ ही हम देखें तो हेरिटेज होटल योजना देखने को मिलती है। भारत में पर्यटन उद्योग प्रमुख रूप से होटल उद्योग से जुड़ा हुआ है। सरकार द्वारा होटल व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए अब तक कई योजनाएं प्रारंभ की गई है। इनमें हेरिटेज योजना भी हमको देखने को मिलती है, ठीक है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण है ये। इस क्षेत्र में 100% प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई की अनुमति प्रदान कर दी गई है। इसके अलावा हमको यहाँ पे देखने को मिलता है पर्यटन मंत्रालय जो है, इसके साथ ही पर्यटन मंत्रालय यानी कि यहाँ पे हमको इसके अंतिम आंकड़े देखने को मिले वर्ष 2017 के अनुसार, तो यहाँ 10.2 मिलियन विदेशी पर्यटकों के आगमन के साथ पर्यटन क्षेत्र में पंद्रह दशमलव छः प्रतिशत, पंद्रह दशमलव छः प्रतिशत की भारी वृद्धि यहाँ पे देखने को मिलती है। और इस योजना का जो उद्देश्य है, हेरिटेज जो योजना हमने देखे यहाँ पे, हेरिटेज योजना की अगर बात करें तो इसमें जो है पुराने महल है, हवेली है, किले है, उनको संरक्षण प्रदान किया जाएगा, इन्हें होटल व्यवसाय के रूप में प्रयोग किया जाएगा। हेरिटेज होटल को मुख्य रूप से चार श्रेणियों में बांटा गया है। जैसे चार श्रेणी हम देखें तो हेरिटेज श्रेणी है, हेरिटेज क्लासिक श्रेणी है, हेरिटेज ग्रैंड है, हेरिटेज रिनेसेंस है। ये सारी चीज़ हमको यहाँ पे देखने को मिलती है। इसके साथ ही हम देखें भारत का सेवा व्यापार हमको देखने को मिलता है। सेवा व्यापार के अंतर्गत देखिए आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती है। सेवा व्यापार के अंतर्गत सेवा क्षेत्र जो है, सेवा क्षेत्र के सकल संवर्धित मूल्य में चौवन प्रतिशत का योगदान यहाँ देखने को मिलता है। इसकी वृद्धि दर की बात करें तो दो हज़ार सत्रह अठारह के आठ दशमलव एक प्रतिशत से कम होकर दो हज़ार अठारह उन्नीस में सात दशमलव पाँच प्रतिशत हो गई। और जिन क्षेत्रों में मंदी देखी गई वो मुख्य रूप से देख सकते हैं पर्यटन, व्यापार, होटल है, परिवहन है, संचार और प्रसारण संबंधी सेवाएं, लोक प्रशासन और रक्षा, इनसे संबंधित ये जो है मतलब यहाँ पे मंदी देखने को मिली। भारत का सेवा क्षेत्र जो जीबीए है, सेवा क्षेत्र जीबीए में अपनी हिस्सेदारी के अनुपात में रोजगार का सृजन नहीं करता है, यह अंतर्राष्ट्रीय अनुभव के विपरीत माना जाता है। साथ ही हम 2017-18 की बात करें तो यहाँ पे 10.4 मिलियन की तुलना में 2018-19 में 10.6 मिलियन पर्यटक जो है भारत आए थे, ठीक है। इसके अलावा पर्यटन से विदेशी मुद्रा की कमाई घटकर 28.7 बिलियन डॉलर से घटकर 27.7 बिलियन डॉलर हो गई। सेवा क्षेत्र में जो बैंक ऋण है, बैंक ऋण की बात करें 2018-19 में कम हो गए, फिर भी आईटीबीएमपी उद्योग जो है 2017-18 में 8.4 प्रतिशत बढ़कर एक सौ सड़सठ बिलियन डॉलर यहाँ अमेरिकी डॉलर है उस तक पहुँच गया। और इसके दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह उन्नीस में एक सौ इक्यासी बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुँचने का अनुमान देखने को मिलता है। चलिए आगे देखते हैं, कुछ आंकड़े थे ये, ज़्यादा यहाँ थोड़ा ध्यान रखिए इस चीज़ के बारे में।
इसके अलावा भारतीय पर्यटन विकास निगम की बात कर लेते हैं। तो भारतीय पर्यटन विकास निगम की अगर बात करें तो देश में पर्यटन की आधुनिक आधारित जो संरचना है उसके विकास हेतु यहाँ पे क्या हो रहा है, उन्नीस सौ छियानवे में भारतीय पर्यटन विकास निगम, जिसे हम इंडियन टूरिज्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है इसे बोलते हैं, तो इसकी स्थापना की गई उन्नीस सौ छियानवे में। यह भारत की सबसे बड़ी होटल श्रृंखला विकसित करने के साथ साथ पर्यटन से संबंधित जो अन्य सुविधाएं है, जैसे कि परिवहन की बात करें, शुल्क मुक्त जो खरीदारी है, मनोरंजन है, पर्यटक प्रचार, साहित्य इसकी जो है प्रस्तुति, परामर्शी सेवाएं आदि प्रदान करने में यहाँ पर सफल रहा है। निगम के अगर देखें, निगम के भारत में पांच क्षेत्रीय कार्यालय है, जैसे कि नई दिल्ली की बात करें, चेन्नई की, मुंबई, कोलकाता, गुवाहाटी, यहाँ पे हमको पांच इसके क्षेत्रीय कार्यालय देखने को मिलते हैं। इसके अलावा पर्यटन के विविध आयामों की अगर बात करें यहाँ पे, तो विश्व यात्रा एवं जो पर्यटन परिषद है उसकी रिपोर्ट के अनुसार देखते हैं। इसकी रिपोर्ट आई थी 2017 में। इसकी रिपोर्ट 2017 में देखें तो इसके अनुसार वर्ष 2016 में विश्व की जो जीडीपी है उसमें यात्रा एवं पर्यटन का कुल योगदान हमको कितना देखने को मिलता है, सात दशमलव छः ट्रिलियन डॉलर, यानी कि जीडीपी का दस दशमलव दो प्रतिशत था। तथा वर्ष 2016 की बात करें तो इसमें तीन दशमलव छः की वृद्धि होने का अनुमान लगाया गया, परंतु वास्तविक वृद्धि तीन दशमलव तीन ही रही, यानी कि तीन दशमलव छः ना होकर तीन दशमलव तीन ही रही। और ऐसा अनुमान है कि वर्ष 2026 यानी कि आने वाले छः वर्षों के अंतर्गत अगर देखें तो उसमें यह तीन दशमलव चार प्रतिवर्ष की दर से बढ़कर दस हज़ार नौ सौ छियासी दशमलव पाँच बिलियन अमेरिकी डॉलर यहाँ पे देखने को मिलेगी। यानी कि जीडीपी का अभी देखने को मिला था दस दशमलव दो प्रतिशत, परंतु वहाँ पे जीडीपी का दस दशमलव आठ प्रतिशत होने की संभावना है। वहीं संयुक्त राष्ट्र पर्यटन संगठन की बात करें, जिसने दिसंबर 2017 में यहाँ पे इसकी नवीनतम वैश्विक पर्यटन रिपोर्ट के अनुसार देखें 2016 में अंतर्राष्ट्रीय पर्यटक आगमन कुल मिलाकर एक दशमलव दो बिलियन तक पहुँच गया है। इसके साथ ही हम देखें हमको कुछ और देखने को मिलता है, जैसे कि पर्यटन मंत्रालय के कुछ आंकड़े देखने को मिलते हैं। पर्यटन मंत्रालय के कुछ आंकड़े तो यहाँ देखिए हमको जो है ये इसके अंतर्गत हमको क्या क्या देखने को मिलता है। जैसे अगर बात करें यहाँ पर पर्यटन मंत्रालय के अंतिम आंकड़ों के अनुसार दो हज़ार सत्रह की बात कर लेते हैं। इसके दौरान पंद्रह दशमलव छः की वृद्धि के साथ दस दशमलव एक मिलियन विदेशी पर्यटकों का आगमन हुआ। 2016 की बात करते हैं तो जो देसी पर्यटक है, देसी पर्यटकों को आकर्षित करने वाले शीर्ष राज्यों में अगर देखें तो हमको सबसे टॉप पर तमिलनाडु देखने को मिलता है, फिर उत्तर प्रदेश देखने को मिलता है, आंध्र प्रदेश देखने को मिलता है, कर्नाटक, जिन्होंने 2016 के दौरान कुल देसी पर्यटकों की संख्या का इकसठ प्रतिशत का योगदान यहाँ पे दिया है। ई पर्यटक वीज़ा की बात कर लेते हैं, इसके माध्यम से विदेशी पर्यटकों की संख्या में एक सौ तिरालीस परसेंट की वृद्धि देखने को मिलती है, काफ़ी अच्छी वृद्धि यहाँ पे देखने को मिलती है। यह 2016 के दस दशमलव दस दशमलव आठ लाख आठ लाख से बढ़कर 2017 के दौरान 17 लाख हो गई थी।
राष्ट्रीय पर्यटन नीति जो कि 2002 की है वो यहाँ पे हमको देखने को मिलती है, जिसके अंतर्गत पर्यटन क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देने के लिए इस क्षेत्र में वैश्विक निवेशकों को आकर्षित करने हेतु राष्ट्रीय पर्यटन नीति 2002 लागू की गई। और इस नीति के प्रमुख लक्ष्य हम देखें तो यहाँ पे हमको आर्थिक विकास के मुख्य घटक के रूप में इसको स्थापित किया गया। साथ ही रोजगार के सृजन और विकास, ग्रामीण पर्यटन को गति प्रदान करने हेतु इसको यहाँ पे देखने को मिलता है। घरेलू घरेलू जो पर्यटन है उस पर ध्यान केंद्रित किया गया। निजी क्षेत्र के योगदान को यहाँ पे महत्वपूर्ण मानते हुए सरकार द्वारा सक्रिय जो सुसाध्य करता है और प्रेरक है उसकी भूमिका अदा की गई। तेजी से बढ़ते वैश्विक यात्रा तथा गंतव्य के रूप में भारत की जो व्यापक अप्रयुक्त क्षमता है उसका लाभ उठाने के लिए भारत को पर्यटन क्षेत्र के वैश्विक ब्रांड के रूप में स्थापित किया गया। ठीक है, पर्यटन एवं यात्रा क्षेत्र में कुल रोजगार की वृद्धि, मतलब कुल रोजगार की दृष्टि से अगर देखें तो भारत का विश्व में दूसरा स्थान माना जाता है। और जो डब्ल्यू टी टी सी है 2019 की इसकी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2018 में भारत विश्व में पर्यटन के क्षेत्र में आठवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में उभरा था। इसके अलावा हम देखें तो यहाँ देखिए हमको दो चीज़ें देखने को मिलती है, यानी कि केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा 2014-15 में दो महत्वपूर्ण योजनाएं प्रारंभ की गई, जिसके अंतर्गत स्वदेश दर्शन योजना देखने को मिलती है और दूसरी देखने को मिलती है प्रसाद योजना। स्वदेश दर्शन योजना और प्रसाद योजना यहाँ पे देखने को मिलती है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ बात करें हम तो इस योजना यानी कि जो स्वदेश दर्शन योजना है इसके अंतर्गत हमको इस योजना के अंतर्गत विशेष थीम पर आधारित जो पांच पर्यटक थे, पांच पर्यटन सर्किट है उसके समग्र विकास किया गया। जैसे कि उत्तर की अगर बात करें तो उत्तर में हमको उत्तर से उत्तर पूर्व सर्किट देखने को मिलता है, बुद्ध सर्किट देखने को मिलता है, Himalaya circuit, coastal circuit, Krishna circuit, ये सारी चीज़ें हमको इसके अंतर्गत देखने को मिलती है स्वदेश दर्शन के अंतर्गत। और ये पर्यटन सर्किट संस्कृति, विरासत एवं अध्यात्म का मिश्रण होंगे। पर्यटन सर्किट का अर्थ क्या होता है ये चीज़ आप समझ लीजिए। तो आपस में जुड़े हुए ऐसे पर्यटन स्थल का समूह जिनका भ्रमण एक ही यात्रा में किया जा सके, मतलब एक कंप्लीट यात्रा में यहाँ पे सबका भ्रमण किया जा सके, उन्हें बोला जाता है, क्या बोला जाता है, सर्किट, यानी कि उनको बोला जाता है पर्यटन सर्किट। पर्यटन सर्किट मतलब जिनका आपस में मतलब एक ही यात्रा में सबका भ्रमण किया जा सके, तो इनको बोला जाता है पर्यटन सर्किट। फिर प्रसाद योजना की अगर बात करें तो प्रसाद योजना मतलब होता है, इसको इंग्लिश में अगर बात करें तो इस प्रकार बोला जाता है, ठीक है। फुल फॉर्म क्या होता है इसका, pilgrimage pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive, इसका जो है फुल फॉर्म होता है, जिसे हम शॉर्ट में प्रसाद बोलते हैं, ठीक है, प्रसाद योजना। और तीर्थ यात्रा का कल्प एवं आध्यात्मिक संवर्धन ड्राइव इसे बोला जाता है। इस योजना के अंतर्गत जो बारह शहर थे, बारह शहरों में तीर्थ स्थलों का समग्र विकास किया जाएगा और इसमें आधारभूत संरचना का विकास तथा स्थानीय लोगों के लिए रोजगार सृजन के लक्ष्य भी शामिल किए जाएंगे। प्रसाद योजना के अंतर्गत बारह शहर यहाँ पर शामिल किए गए। उदाहरण के तौर पर हम देखें तो इसमें अमृतसर है, अजमेर है, ठीक है, द्वारका है, मथुरा, वाराणसी, गया, पुरी, अमरावती, कांचीपुरम, वेल्लकन्नी, केदारनाथ, उसके अलावा कामाख्या, ये सभी हमको देखने को मिलते हैं। कुछ स्थावर संपदा सेवाएं एवं आवासीकरण की अगर बात करें तो यहाँ पे हमको देखने को मिलती है।
आ, कुछ चीज़ें जैसे स्थावर संपदा, यानी कि अगर बात करें हम तो रियल इस्टेट इसे बोल सकते हैं हम, एवं आवास का जो मालिकाना हक है भारतीय अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। वर्ष 2014-15 की बात करें तो इसमें भारत को सकल मूल्य वर्धन यानी जीबीए का 8.0% यहाँ देखने को मिलता है। 2015-16 में ये गिरकर कितना हो गया, हम देखें तो 2015-16 में ये गिरकर 0.7 यानी 7.7% यहाँ देखने को मिलता है। देखिए यहाँ से घटकर यहाँ हो गया 2016-17 में, दो हज़ार पंद्रह सोलह में, ठीक है, 15-16 में ये घटकर यहाँ पे आ गया। इस क्षेत्र की मदद के लिए 2014-15 में कई नीतिगत पहले भी शुरू की गई, कई नीतिगत पहले यहाँ पे शुरू की गई, जिसमें एफडीआई नीति में संशोधन किया गया, न्यूनतम तल क्षेत्र और न्यूनतम पूंजी आवश्यकता प्रावधानों को दूर करना शामिल किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई की बात करें और साथ में राष्ट्रीय आवास बैंक की बात करें तो यहाँ पे 50% से लेकर पैंतीस मतलब 50% से 35% तक 75 लाख रुपए व्यक्तिगत आवास ऋण हेतु जोखिम भार को भी घटाया गया। इसके अतिरिक्त 30 लाख रुपए के ऋण हेतु ऋण मूल्य अनुपात बढ़कर क्या हुआ, 90% हो गया। सरकार ने सभी आवास योजनाओं के अंतर्गत वर्ष 2022 तक वर्ष 2022 तक छः करोड़ मकान छः करोड़ मकान बनाने की घोषणा की। और हम बात करें यहाँ पे तो हमको निर्माण क्षेत्र के अंतर्गत बांध है, सड़क है, पुल है, इमारतें हैं आदि शामिल की गई और इसमें जो है वृद्धि भी, वृद्धि में मतलब इसको शामिल किया गया और इसमें इसकी वृद्धि में कमी देखने को मिलती है। 2015-16 में 5% से कम होकर 2017 मतलब 16-17 में ये कितनी हो गई, 1.7% देखने को मिलती है। स्थावर संपदा एवं निर्माण क्षेत्र मिलकर देश में कृषि के बाद सर्वाधिक रोजगार उपलब्ध कराने वाले हैं। एनएचबी रेजिडेक्स के अनुसार विशाखापट्टनम में सर्वाधिक गृह मूल्य यानी कि अगर बात करें 15.6% बढ़ा। इसके बाद दिल्ली में देखने को मिलता है, नोएडा में देखने को मिलता है, ये सबसे कम वृद्धि वाला है हाँ नोएडा, ठीक है। साथ में हम देखें तो देखिए ये तो हमने देख लिया, यहाँ पे हम देख सकते हैं हम सूचना प्रौद्योगिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी समर्थित क्षेत्र। तो इससे रिलेटेड हम देखें सूचना सूचना प्रौद्योगिकी समर्थित क्षेत्र यानी कि पहले तो हम देखेंगे आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एक देखेंगे आईटीईएस, ठीक है। आईटीईएस, आईटीईएस का मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विस और इसका मतलब होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो ये दोनों चीज़ों के बारे में हम देखेंगे तो भारत के सेवा क्षेत्र को विकास प्रदान करने वाले महत्वपूर्ण अगर देखें तो सूचना प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जिसे आईटी बोला जाता है और सूचना प्रौद्योगिकी समर्थित सेवा यानी कि जिसे आईटीईएस बोला जाता है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनेबल्ड सर्विस। इसके कारण भारत ने ज्ञान अर्थव्यवस्था यानी नॉलेज इकोनॉमी दृष्टि से अपनी पहचान विश्व मंच में यहाँ बनाकर रख दी है। तो आईटी और आईटीईएस उद्योग के चार प्रमुख घटक के रूप में हमको देखने को मिलते हैं। आईटी सेवा, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, जिसे बीपीओ बोला जाता है, इंजीनियरिंग सेवा और सॉफ्टवेयर उत्पाद, ये चार चीज़ें हमको देखने को मिलती है। और यह जो है क्षेत्र अर्थव्यवस्था के विकास का प्रमुख साधन बन गया है और वर्तमान समय में सकल घरेलू उत्पाद, रोजगार व निर्यात की वृद्धि में जो उल्लेखनीय योगदान दे रहा है। बिक्री में लाभप्रद वृद्धि होने के बावजूद अधिक मजदूरी बिल, मजदूरी जो बिल यहाँ पे देखने को मिल रहा है, वर्धित कर प्रावधानों के कारण इस उद्योग के लाभ में बने रहने की संभावना देखने को मिलती है। साथ ही हम बस देखें नेस्कॉम, तो नेस्कॉम यहाँ देखें इंग्लिश में लिखा है national association of software and services company यहाँ देखने को मिलता है। इसके अनुसार वर्ष 2015-16 में एक सौ उनतीस दशमलव चार बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर यह जो है 2016-17 में एक सौ उनचालीस दशमलव नौ बिलियन अमेरिकी डॉलर, ये ई कॉमर्स व हार्डवेयर को छोड़कर ये देखने को मिलता है। इसके बाद हम देखेंगे अनुसंधान एवं विकास से रिलेटेड कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी, जैसे रिसर्च एंड डेवलपमेंट देखते हैं। तो देखिए यहाँ अनुसंधान और डेवलपमेंट, अनुसंधान और विकास की बात करें तो इस क्षेत्र में वर्ष 2014-15 में यहाँ हमको 17.5% तथा 15-16 में यहाँ पे 41.1% की वृद्धि देखने को मिलती है, जो कि सकल घरेलू उत्पाद की कितनी थी, 1.4% थी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे वर्ष 2016-17 की बात करते हैं तो 2016-17 में 3.9 मिलियन से अधिक लोगों को रोजगार प्रदान करते हुए इस क्षेत्र ने परिवहन, होटल, अवसंरचना, सुरक्षा सेवा जैसे सहायक क्षेत्रों में भी रोजगार सृजित किया, ठीक है। और भारत में आर एंड डी, ठीक है, R and D research and development की बात करें तो इसमें इस पर बहुत कम व्यय किया गया तथा विज्ञान प्रौद्योगिकी नवाचार नीति 2013 में निजी क्षेत्र की बढ़ती हुई भागीदारी के साथ यहाँ पे इसे बढ़ाकर जीडीपी का 2% करने का विचार किया गया। फिर 2018 में एक सूचकांक आया था जिसमें 126 देशों की यहाँ पे गिनती लगाई गई थी, ठीक है। इस सूची में भारत का स्थान कितना था, सत्तावनवा देखने को मिलता है, ठीक है। और इस सूची में स्विट्जरलैंड पहले नंबर पर देखने को मिला था। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे देखिए राष्ट्रीय दूरसंचार नीति की बात कर लेते हैं 2012 की, तो इसके अंतर्गत कुछ चीज़ें देखने को मिलती है। जैसे 31 मई 2012 की बात करें तो इसको एक राष्ट्रीय दूरसंचार नीति यानी कि नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी जिसे एनसीपी बोले बोला जाता है, इसको अनुमोदित किया गया। इसका लक्ष्य पूरे देश में वहनीय यानी कि सबको उपयोगी हो सके, यानी सबको प्राप्त होने योग्य, विश्वसनीय तथा सर्वसुलभ दूरसंचार एवं ब्रॉडबैंड सेवाओं की उपलब्धता कर यहाँ पे अधिकतम लोक कल्याण करना इसका मुख्य लक्ष्य लक्ष्य रखा गया। इस नीति के उद्देश्य के साथ साथ अन्य बातें भी यहाँ पे शामिल की गई, जैसे कि अगर बात करें तो हम देखने को मिलता है इसके अंतर्गत एक राष्ट्र एक लाइसेंस यानी कि वन नेशन वन लाइसेंस की अवधारणा को सभी सेवाओं तथा सभी सेवा क्षेत्र सेवा क्षेत्रों के लिए लागू किया गया।
लागू करना यहाँ पे लक्ष्य रखा गया है। एक राष्ट्र, यहाँ पे एक राष्ट्र जो है, एक राष्ट्र पूर्व मोबाइल नंबर परिवर्तनीयता यानी मोबाइल नंबर पोर्टेबिलिटी जिसे बोलते हैं, और एक राष्ट्र में मोबाइल के सभी कार्यों को रोमिंग फ्री करना। इसके अलावा ब्रॉडबैंड का अधिकार यानी दूरसंचार को महत्व देते देने के साथ साथ शिक्षा, स्वास्थ्य जैसी प्राथमिक आवश्यकताओं के रूप में ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी मुहैया कराना और ब्रॉडबैंड का अधिकार यहाँ पे यानी राइट टू ब्रॉडबैंड की दिशा में कार्य करना, इसको शामिल किया गया। ग्रामीण टेली घनत्व जिसे वर्ष 2017 की बात करें, इसको वर्तमान के स्तर पर हम देखें तो चालीस दशमलव छः प्रतिशत से बढ़कर सत्तर दशमलव यहाँ मतलब सत्तर प्रतिशत करना तथा वर्ष 2020 तक इसे सौ प्रतिशत करना शामिल किया गया। फिर यहाँ देखिए कॉमन प्लेटफॉर्म की स्थापना करना, मतलब यहाँ पे भेदभाव रहित पहुँच को मुहैया कराने के लिए विविध नेटवर्कों के इंटरकनेक्शन के लिए एक कॉमन प्लेटफॉर्म की स्थापना कराना, दूरसंचार में जो है हरित नीतियों को अपनाया जाना जारी रखा, ये सारी चीज़ यहाँ देखने को मिलती है। कुछ डाटा आपके सामने दिया, आप स्क्रीन शॉट लेकर इसको पढ़ सकते हैं। टेलीफोन परिदृश्य की अगर बात करें 2019 की जनवरी की, तो टेलीफोन की संख्या आपको देखने को मिलती है इतनी टोटल, ग्रामीण ग्रामीण में इतनी, शहरी में ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे समग्र टेली घनत्व की बात करें 2019 के अनुसार इक्यानवे प्रतिशत, तो ग्रामीण क्षेत्र में ये आप देख सकते हैं प्रतिशत और शहरी क्षेत्र में देख सकते हैं। भारत में इंटरनेट की पहुंच की बात करें तो कुल इंटरनेट अभिदाता जो है 570, दिसंबर में देखें तो यहाँ पे बढ़कर इतने हो गए। फिर देखिए शहरी में ये और ग्रामीण में यहाँ आपको देखने को मिलते हैं। ये कुछ डाटा था, ठीक है। अब इसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019 की। तो यहाँ देखिए राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019 के अंतर्गत हमको इसके कुछ जो है लक्ष्य हम देखेंगे और विभिन्न विशेषताएं देखेंगे। देश की नई राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति जिसे नेशनल पॉलिसी ऑन इलेक्ट्रॉनिक्स बोला जाता है 2019, ये जारी की गई फरवरी में, ठीक है। फरवरी में यहाँ पे 2019 में लागू की गई और इस नीति ने वर्ष 2012 की जो राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति है उसका स्थान लिया, यानी कि उसको ओवरलैप किया। इसके लक्ष्य क्या थे? इसके लक्ष्य की बात करें तो इसके लक्ष्य के अंतर्गत हमको देखने को मिलता है नई इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019 का लक्ष्य ई एस डी एम, ठीक है, कि जो मूल्य श्रृंखला है, जो value chain of E S D M, इसके घरेलू विनिर्माण एवं निर्यात को बढ़ावा देकर वर्ष 2025 तक, वर्ष 2025 तक यहाँ पे क्या करना था, 400 अरब डॉलर, 400 अरब डॉलर का कारोबार प्राप्त करना था। वर्ष 2025 तक हमने देख लिया। वर्ष 2025 तक एक और चीज़ मतलब हमको देखने को मिलती है 190 अरब डॉलर के 100 करोड़ मोबाइल हैंडसेटों का उत्पादन लक्ष्य इसमें शामिल किया गया। इसमें 110 अरब डॉलर मूल्य के 60 करोड़ मोबाइल सेट्स का उत्पादन यहाँ पे निर्यात के रूप में रखा गया। साथ में इसकी कुछ विशेषताएं है जिसके अंतर्गत हम देखें तो E S D M sector के लिए अनुकूल जो माहौल है, मतलब एक एनवायरनमेंट है, उसको प्रदान किया जाना या बनाया जाना, ई एस डी एम की समूची जो मूल्य श्रृंखला है या वैल्यू चेन, उसमें घरेलू विनिर्माण और निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा। साथ ही हम देखें तो प्रोत्साहन एवं सहायता यहाँ देखने को मिलती है, जिसके अंतर्गत प्रमुख इलेक्ट्रॉनिक्स कलपुर्जों के विनिर्माण के लिए प्रोत्साहन एवं सहायता दी जाएगी। इसके अलावा मेगा परियोजना, यानी कि ऐसी मेगा परियोजनाएं जो अत्यंत हाईटेक है और जिनमें भारी भरकम निवेश की ज़रूरत है, इसके प्रोत्साहन का विशेष पैकेज दिया जाएगा। बढ़ावा एवं यहाँ देखें तो देखिए हमको नई यूनिटों को बढ़ावा देने और वर्तमान यूनिटों को विस्तारीकरण के लिए यहाँ पे उपयुक्त है, मतलब एक प्रकार से उपयुक्त योजनाएं और प्रोत्साहन देने से जुड़ी जो व्यवस्था है वो बनाई गई। इलेक्ट्रॉनिक्स के सभी जो उप क्षेत्र है उसमें अनुसंधान और विकास से संबंधित जो नवाचार उसको बढ़ावा दिया जाएगा। साथ ही हम देखें तो श्रम बल की उपलब्धता यानी कि कुशल श्रम बल की उपलब्धता में उल्लेखनीय वृद्धि के लिए यहाँ पर प्रोत्साहन और सहायता दी जाएगी। इसके अलावा हम देखें तो फैबलेस चिप डिज़ाइन उद्योग, जिसके अंतर्गत हम देखें तो इसमें मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण उद्योग, मतलब ये फैबलेस चिप डिज़ाइन उद्योग, इसके अलावा मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण उद्योग, साथ ही हम देखें तो ऑटोमोटिव जो इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग है, मोबिलिटी एवं रणनीतिक इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योग है, इसके लिए पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पर विशेष बल दिया जाएगा। इसके अलावा सॉवरेन पैटेंट यानी कि ई एस डी एम क्षेत्र में I P, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है, इसके विकास एवं अधिग्रहण को बढ़ावा देने के लिए सॉवरेन पेटेंट फंड इसको बनाया जाएगा। तो ये कुछ विशेषताएं थी इसकी, वो हमने यहाँ पे देखें। इसके अलावा हम देख लेते हैं राष्ट्रीय सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है, राष्ट्रीय सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट नीति 2019, तो ये हमको देखने को मिलता है। देखिए इसके अंतर्गत कुछ चीज़ें हमको देखने को मिलती है जो कि नई राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति आई थी 2019, इसकी घोषणा के एक सप्ताह पश्चात क्या हुआ, सॉफ्टवेयर उत्पादों के संबंध में भी नई राष्ट्रीय नीति जिसे national policy on software product बोलते हैं, इसकी सरकार के द्वारा घोषणा की गई। और यहाँ देखिए हमको जो है 7 वर्षों के लिए 1500 करोड़, मतलब भारत को सॉफ्टवेयर के एक बड़े केंद्र के रूप में विकसित करने के उद्देश्य से ये लाई गई इस नीति में इस क्षेत्र के लिए अनेक योजनाएं, पहल और जो उपाय है उस पर ध्यान केंद्रित किया गया। इसके लिए अगले जो 7 वर्ष, मतलब आने वाले जो अगले 7 वर्ष है उसके लिए 1500 करोड़ रुपए का परिव्यय मतलब व्यय करने का निर्धारण किया गया, जिसके अंतर्गत 2 निधि, सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट डेवलपमेंट फंड, दूसरा था रिसर्च एंड इनोवेशन फंड, इस दो में विभाजित किया गया। इसके अलावा वर्ष 2025 की बात कर लेते हैं, इसमें 10 गुना वृद्धि यानी वैश्विक सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट मार्केट में भारत की हिस्सेदारी यहाँ पे 10 गुना वृद्धि करने का लक्ष्य रखा गया। सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट उद्योग में 10,000 स्टार्टअप्स को पोषित करना, ठीक है, 10,000 स्टार्टअप्स को पोषित करना इसमें शामिल किया गया, जिसके अंतर्गत 1000 ऐसी इकाइयाँ जो थी टीयर मतलब टीयर सेकंड और टीयर थर्ड शहरों में थी। वर्ष 2025 की अगर बात करें तो यहीं पे 35 लाख लोगों के लिए प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रोजगार सृजित करना था। साथ ही हम देखें तो हमको सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट इंडस्ट्री के लिए टैलेंट पूल तैयार करना था। इस उद्योग का जो था क्लस्टर यानी कि उद्योग क्लस्टर आधारित विकास करना था। इसके अलावा साथ ही हम देखें तो हमको नीति के क्रियान्वयन हेतु योजना एवं कार्यक्रमों के विकास हेतु national software product mission, national software product mission की स्थापना की जाएगी, जिसमें सरकार के अतिरिक्त उद्योग व शिक्षाविदों की भागीदारी देखने को मिलती है। अब लास्ट हम देख लेते हैं अंतरिक्ष सेवाएं। तो अंतरिक्ष सेवाओं के अंतर्गत हम क्या क्या चीज़ें देखने को मिलती है, तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी जिसमें सामाजिक विकास, कार्यनीतिक अपेक्षाएं से संबंधित जो मुद्दे हैं उसका समाधान करने के लिए संचार, नौवहन एवं भूप्रेक्षण शामिल है। तो ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिलती है। तो देखिए उपग्रह मानचित्रण, उपग्रह मानचित्रण यानी सैटेलाइट मैपिंग, तो अंतरिक्ष संबंधी जो कुछ अनुप्रयोगता अनुप्रयोज्यताएं जो है और सेवाएं है उससे राजस्व का सृजन होता है और भारत के लिए विदेशी मुद्रा का भी अर्जन किया जाता है।
ठीक है, यहाँ पे देखिए आपको जो विगत तीन वर्षों की अगर बात करें तो उसमें भारत द्वारा उपग्रह मानचित्रण में अर्जित विदेशी मुद्रा की राशि 10 करोड़ रुपए से अधिक मानी जाती है। भूस्थापित बाजार में मूल रूप से अगर देखें तो जो आंकड़े हैं, आंकड़ा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर और मानचित्रण सेवा इसमें शामिल है। साथ ही हम उपग्रह प्रक्षेप प्रक्षेपण की अगर बात करें, सैटेलाइट लॉन्चिंग की बात करें यहाँ पे, तो देखिए पृथ्वी की कक्षा में स्वदेशी उपग्रह यानी भारत ने जो पृथ्वी की कक्षा है उसमें स्वदेशी उपग्रह का आत्मनिर्भर तरीके से अपना प्रक्षेपण यान विकसित विकास करना प्रारंभ, विकास कार्यक्रम प्रारंभ किया। इसके अलावा पी एस एल वी जो अंतरिक्ष है, अंतरिक्ष जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, भारत स्वदेशी रूप से निर्मित उपग्रह के प्रक्षेपण के लिए अंतरिक्ष अतिरिक्त जो है पी एस एल वी अंतरिक्ष के साथ वाणिज्यिक व्यवस्थाओं के माध्यम से ग्राहकों को उपग्रह प्रक्षेपण सेवा भी प्रदान कर रहा है। मार्च 2017 की बात करें तो इसकी स्थिति के अनुसार पी एस एल वी ने 225 उपग्रह सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किए। इसके अलावा हमको कुछ आंकड़े देखने को मिलते हैं। उपग्रह प्रक्षेपण सेवाओं के निर्यात से भारत को जो है, भारत की विदेशी मुद्रा आय में 2015-16 में अगर देखें तीन सौ चौरानवे करोड़, 16-17 में 275 करोड़ और 18-19 में 324 करोड़ यहाँ पे उल्लेखनीय विदेशी मुद्रा की जो आय है वो देखने को मिलती है वृद्धि के रूप में। तो ये तो था हमारा सेवा क्षेत्र से रिलेटेड कुछ चीज़ें जो कि पीछे, पीछे की क्लास में हमने कुछ चीज़ें पढ़े थे और इस क्लास में तो सेवा क्षेत्र से रिलेटेड सारी चीज़ें हमारी यहाँ पे कवर कर ली गई है। ठीक है, तो आप इसको देख सकते हैं, हमने जो भी चीज़ें यहाँ पे पढ़े हैं एक बार जो रिवाइज़ करके देख लीजिए बार वीडियो को, और आप इसकी अपने अनुसार नोट्स बना सकते हैं और बार-बार रिवीजन कर सकते हैं। और आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको बहुत सारी मटेरियल यहाँ पे मिलेंगे। ठीक है, किसी चीज़ की पीडीएफ भी है तो वो भी यहाँ पे मिल जाएगी। इसके अलावा उत्तर लेखन और डिस्कशन ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद।